आलु गोबी का चाकना भौत रखम से बना कुरहेंगे लेकिन यह जो हमारे तरफ बनाती हैं ऐसा एक बार बना को ट्रॉई करको देखो भौत पम मसाले भौत कम इंग्रिडियंटस इस्तेमाल करको बनाते सो तो क्या कटो एक आधा किलो की गोबी पाक करको वाश करको रख लि दो आलू और कुथी मेर नारियल इता पूरा क्लीन कर लेको पील कर लेको अच्छे से वाश करको एक देट सो एम्मेल तेल में जो तीन से चार प्यास काट को रखो रहती वो दाल को अच्छा बगार लेओ जा कलर चींज होने के बाद चार टमाटर एक अंदाज से काट को उसे कश्मीर लाल मेचले को हमें उसके वास्ते कलर भोत अच्छा आता इससे और एक आदा टीस्पून के वाता हल्दी का पॉड़र टमाटर जल्दी सॉफ्ट होने के वास्ते हैं और इसके बाद जब पूरी तरह अच्छा सॉफ्ट हो जाती हैं एक जरा नारियल और कुथी मेर एक पीस को डालना इसमें तो एक हाफ कप के वाता नारियल है और एक मुठी भर को कुथी मेर है इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेको और जो बच्छ को हता जार में उसका भी पानी मिला को डाल दालो और एक्स्ट्रा क्या भी तुम्हें इसमें पानी डालने की जरूरत नह मेरा लुशवません तुम्हें जो आलो और गोबी काट को वच करको रख लेको होतिए इसे अब कच्छे समय जाना पहले मसाले के बाद इसे जो आलो और गोबी मिला लेना मसाले में गोबी बाने को हमेशाought वहरा क्लीन करको एक नम्मक और जर्चे समरा पानी में दाल Tä foods यह और तो एक 5 मिनिट्स हाई फ्लेम में रखो उसके बाद 15 मिनिट्स मीडियम टू लो फ्लेम में रखो पका लिओ तुम्हें क्या भी इसमें एक्स्ट्रा पानी दालने के जरूरत नहीं है भूँत ज्यादा ड्राइ होना का तो हाई फ्लेम में फिर एक 5 मिनिट्स लास में रखो बना ले तो आलो गूबी की सबजी या आलो गूबी का चाकना, साथ में मैं आज मरकीन के पराठे बना ली थी, मरकीन का तो मैदा, All-Purpose फ्लार के आज रोटियां बना ले को, इसके साथ बहुत अच्छा दिखता है वो, नहीं तो भी तुमें चामल की रोटी आरागी की जिए रोटी भी बना ले सकती है, तो जरूर एक मरदवा बना को ट्रैकर को, धहिए हुत्र में देखा बहूत कम इंग्रेडियेंट्स हीं, लेकिन टेस्ट हखुत जबरदस्त हता। ज़रूर एक मरका बना को ट्रैकर को देखा, यूटुब के चैनल का लिक वयो में है,